निवेशकों के लिए कमाई का बड़ा मौका आ गया है बाजार में एक और नई कंपुनी का IPO दस्तर दे रहा है ये कंपुनी कॉंटम और प्रेग्नेंसी किट बनाने का काम करती है हम बात कर रहे हैं मैनकाइंड फार्मा की इस IPO में निवेशकों को मुनाफ़ा होने की उमीद है निवेशकों के लिए ये IPO पट्रीस एप्रिल से खुल रहा है और इस IPO के लिए 27 एप्रिल तक बोलिया लगाई जा सकती है आगे बढ़ने से पहले बात करेते हैं बिस्तक का प्रिमियम आ गया है बिस्तक प्रिमियम मेंबर्शिप में तीन प्लैंस होंगे Silver, Gold और Platinum Silver प्लैन में हर सुबह मारकेट उपन होने से पहले मिलेगा आपको Market Newsletter लाइच चैट में सवालों के जिबाब मिलेंगे सबसे पहले Silver सब्सक्रिप्शन के लिए देने होंगे मात्र 169 रुपे महिना, गोल्ड जॉइन करेंगे तो अलग से हर महिने बिस चैट पर आप कर सकते हैं एक्सपर्ट्स और हमारे एंकर्स के साथ बात और पोस्ट मार्केट लाइट स्ट्रीम से जुनने का मौका भी मिलेगा, हर वीकेंड मार्केट स्कैन भी मिलेगा प्लाइटिनम प्लाइट पर चलते हैं, सिल्वर और गोल्ड के फाहिदे के साथ प्लाइटिनम मेंबर्स को हर तिमाही एक्सपर्ट के साथ webinar से जुडने का मौका मिलेगा यहां मिलेगा portfolio doctor और events का exclusively lounge access भी तो फटाफट जॉइन कीज़े यूट्यूब पर बिस्तक premium जॉइन करने के लिए बिस्तक के यूट्यूब पेज पर जाएए home page पर मिलेगा जॉइन बटन इसे क्लिक करें अपनी पसनिदा वाला प्लान चुने और बस हो गया काम हम बात कर रहे थे mankind pharma की इसका IPO का price band 1026 रुपई से 1080 रुपई के बीच है एक lot में 13 share है एक lot के लिए 14,044 रुपई निवेश करने होंगे एक retail निवेशक ज्यादा से ज्यादा 14 lot के लिए apply कर सकता है 14 lot के लिए 1,96,560 रुपई का निवेश करना होगा IPO के जरिये company की 4,326 करोड रुपई जुटाने की योजना है ये IPO पूरी तरह से offer for sale है इसका मतलब हुआ कि शेर होल्डर इस IPO के लिए अपनी शेर होल्डिंग बेच रहे है IPO से मिलने वाली पूरी रकम शेर होल्डर की जेब में जाए गई IPO के जरिये promoter रमेश जुनेजा, राजीव जुनेजा और शूतल अरोडा अपने स्टॉक बेच रहे हैं इसके लाबा investors केरन हिल C.I.P.E.F, केरन फील C.G.P.E, बीड लिमिटेड और लिंक इन्वेस्टमेंट ट्वेस्ट भी अपने हिस्सेदारी बेच रहे हैं IPO में Qualified Institutional Investors का कोटा 50 फीजदी पर फिक्स है Retail Individual Investors का कोटा 35 फीजदी है दूसरे तरफ Non-Institutional Investors का कोटा 15 फीजदी रखा गया है Mankind Pharma, Condom, Pregnancy Kit और Contraceptive Pills बनाने वाली देश की लीडिंग कमपनी है कमपनी के पास करीब 36 ब्रैंड्स है घरिलू बाजार से कमपनी को कोट रवेन्यू का 97 फीजदी से ज्यादा हासिल होता है कमपनी Man Force Condom, Pregnancy Test Kit, Prega News और Emergency Contraceptive Brand Unwanted 72 के ब्रैंड नाम से प्रोडक्ट्स की बिक्री करती है इसके लावा ये anti-acid, powders, vitamin और mineral supplements और anti-acne preparation जैसे healthcare products को भी बना कर बेचती है अब आपको बुदाते हैं ब्रोकर्स की इस IPO पर क्या राई है आनन्द राठी के मुताबिक कमपनी के IPO का फ्राइज बैन हाईर साइट पर 30 बुना है कारुबारी साल 2022 में कमपनी का EPS 36 रुपे प्रतिश रहा इसके मुकाबले कमपनी का higher price band 1080 रुपे यानी 30 गुना है कमपनी के सामने बड़ी चुनौती कच्यमाल के बढ़ते दाम कहका है कमपनी का 22 फीजी CA-CGR है जो कि अच्छा है कमपनी की घरेलू बाजार में अच्छी पकड़ है वही Reliance Securities का मानना है कि कमपनी का focus घरेलू मार्केट पर ज्यादा है कमपनी Medical Representative के नेतरत्व वाले model पर ज्यादा निर्फर है कुछ अनैदिक प्राक्टिस के आधार पर ये model इन दिनों regulator के रडार पर है Mankind Pharma IPO को ग्रे मार्केट से अच्छे संकेत मिल रहे हैं ग्रे मार्केट से ये share premium पर trade कर रहा है ग्रे मार्केट में Mankind Pharma का share 1153 रुपे पर trade हो रहा है यानि कि IPO के 1080 रुपई के price के मुकाबले 73 रुपई ज्यादा महेंगे valuation और ज्यादा कर्स के चलते ग्रे मार्केट में भाव गिर रहा है वैसे company का कारोबार मजबूत है ये देश की पांचवे नंबर की बड़ी Pharma Company है अब अगर आपको इस IPO में निवेश करना है तो किसी निवेश सलाहकार की राय ज़रूर है आपको हमारे जानकारी कैसे लगी कॉमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें साथ ही जो हमारे नई व्यूवर्स हैं वो भी चैनल को सिस्ट्राइब करना ना भूलें करना है